दोजो अभी तक हमने चैनल पर बहुत सारी poems पड़ी है, कुछ long poems पड़ी है तो कुछ बहुत लंबी poems पड़ी है, कुछ short poems पड़ी है तो कुछ बहुत ही short poems पड़ी है, लेकिन आज की इस वीडियो में हम लोग एक ठीक ठाक सी poem को पड़ेंगे, लेकिन इस poem का गहरा मतलब है काफी इस poem का नाम है A Far Cry From Africa देखो ये एक ऐसी poem है जिसको बिना historical और literary context के समझा नहीं जा सकता तो ये एक introductory video है इस poem को लिखा था Derek Walcott ने आज की इस video में मैं आपको इसका literary और historical context बताऊंगा और next video में हम लोग इसको text by text समझेंगे दोस्तों ये poem के direct text को समझने से पहले आपको ये introduction जरूर पता होना चाहिए ये historical context जरूर पता होना चाहिए जो आज इस video में बताने जा रहा हूँ बिना इसके आपको ये poem समझ में ने आईए चलिए शुरू करते हैं मिलता हूँ इस video के end दोस्तों आप इस writer की photo देखो एक बार जो आपकी screen पर आ रही है इस writer का नाम है Derek Walcott ये एक ऐसा writer है जिसकी रगों में अफरीका का खून भी दौड रहा है और यूरोप का खून भी दौड रहा है मतलब इनके जो पूर्वस थे वो एफरीका और यूरोप दोनों के थे मतलब दोनों ने आपस में शादी की थे एक दफा इस इंसान की बौड़ी में खुद को imagine करो और बताओ कि अगर बात आये अफरीका और यूरोप की यानि की अंग्रेजों की और केनिया की तो आप किसकी साइट लोगे अफरीका की साइट लोगे या यूरोपेंस की साइट से बोलोगे इन्होंने खुद एक पूवम लिखी है A Far Cry From Africa उसके अंदर एक लाइन है I who am poisoned with the blood of both where shall I turn divided to the vein तो बहुत important हो जाता है इस पूवम को पढ़ने से पहले इसके writer के background के बारे में जान लो कि कितने बड़े dilemma में था ये writer किसकी साइट से लेखे जरा सा भी partial होने पर कितना इसको criticize किया जाएगा criticism मिला हमें पता होना चाहिए कि क्यों इस writer को Nobel Prize मिला है देखो कहानी है माओ माओ अप्राइजिंग की जो आठ सालों तक चला था 1952 से 1960 तक उस टाइम पर ये माओ माओ एक ग्रुप था उन्होंने European से आजादी के लिए लड़ाई लड़ी दी किस तरीके से गोरिला फाइटिंग करके आप लोग पता नहीं होगा गोरिला फाइटिंग क्या होता है हर किसी एरिया का एक तरीका होता है बहार के लोगों से लड़ने का जैसे अफगानिस्तान में गोरिला फाइटिंग पाहाडों में चुपकर लड़ते थे और जंगल वाले लाके में जंगलों में चुपकर लड़ेंगे तो बहार के लोग जैसे कन्फ्यूज हो जाए उस तरीके से एक स्पेसिफिक एरिया के गोरिला फाइटर्स होते हैं अब ये लोग एक ट्राइब से थे कि कुई यू ट्राइब इन लोगों को भी अंग्रेजों ने अपने रूल के दौरान बहुत सप्रस किया था दबाया था तो इन लोगों प्राब्लम थी उनसे केनिया में इन लोगों को अंग्रेजों के रूल से नहीं बलकि अंग्रेजों से ही प्राब्लम थी कि किस तरह से हम लोगों को दबा के रखा है आपको पता ही होगा कि अंग्रेज जब किसी की जमीन पर कफ़जा करते थे उस टाइम पर तो उसको एकनोमिकली बहुत बहुत बुरी तरीके से एक्स्प्राइट करते थे तो वहाँ पर भी ऐसा ही चल रहा था इन माव माव लोगों के पास में इतने रिसोर्सिस थे नहीं कि ये ब्रिटिश आर्मी से सामने खड़े हो करके लड़ पाए आमने सामने तो इन्होंने अपनी ये गोरिला टैक्टिक्स थे वो अपना है जैसे रात के टाइम पर जब कोई सिपाही सूरा होता था बिना हत्यारों के तो उस टाइम पर अटैक करते थे ये थे इनके गोरिला टैक्टिक्स तो यहाँ तक ठीक है कि तुम किसी सिपाही पर अटैक कर रहे हो ये तो बहुत गलत किया, लेकिन ऐसे काम को एक तरफ फ्रेंच फैनन जैसे राइटर सही ठहराते हैं, वहीं पर हमारे जो राइटर है, अफ़ार क्राइब प्रम एफरिका जरून लेखी है, डेरेक वेलकॉट, वो बोलते हैं कि ये एक ऐसा क्राइम है जिसकी कोई मापी नही क्योंकि एक बच्चे की क्या गलती है, उस औरत की क्या गलती है, वो तो उपर से ओर्डर फालो कर रहा है, देखो सबका एक अलग तरीका होता है, हम किसी को जज़ नहीं कर रहे हैं, तो उस ताइम पर ये माओ-माओ अप्राइजिंग हुई थी, उसी से रिलेटिड है ये हाला कि उस अप्राइजिंग को दबा दिया गया, लेकिन बड़े बुरे तरीके से, बिटेश लोगों ने पोस्ट फुली उस ताइम पर लेबर कैंप्स बनाये थे, सेम टू सेम नाज़ी कॉंसेंट्रेशन कैंप्स होते थे न, उनकी तरह लगते थे ये कैंप्स, बलकि व ये लोग बटे हुए थे, इसलिए बिटेश अट्स ने इनको दबा दिया, और ये वो इंपॉर्टन चीज थी, जो आपको इस पोवम को शुरू करने से पहले पता होनी चाहिए, क्योंकि इस पोवम के अंदर डारिक वैलकॉट ने बहुत सारे लिटेरी डिवाइस का यू जिसके अंदर हम लोग टेक्स्ट को समझेंगे, पहले हम लोगोंने इसका हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स समझ लिया, इसका लिटररी कॉन्टेक्स समझ लिया, चलिए आज हम इसका टेक्स समझेंगे, टेक्स्ट में मैं आपको वर्ड बाइ वर्ड, लाइन बाइ लाइन बाइ अफिरwriting के कुornoी और पहनने तो यह जो तीन लाइन है यह खुला हूआ क्राइंड में सेट एक रहा ब्लेंग घ्रास लेंड़ आपने ना आपने देखा होगा खुले ऻता है वैसे लेकिन यहाँ पर घ्लास के मैदान येलो कि घंस येलो हुँ रखिये, यहां पर तीन लाइनों में पर से एलिया की बाס कर रहे, वह एलिया शायद किसी जानवर की खाल से प्रजाती के हैं, यहां पर यह जो word यूज किया है टाउनी पैट इसका मतलब यह है टाउनी का मतलब होता है ओरंज ब्राउन या येलोईश ब्राउन कलर की खाल जो होती है न पैट का मतलब होता है खाल वैसे, पॉस्ट लाइन पर गौर करो A wind is ruffling the टाउनी पैट अफरीका कि एक हवा चलती है और और अफरीका की जानवर की खाल जैसी जमीन पर चलती है और यहां की घास को उपर हवा में उठाती है अपलिफ्ट करती है उपर की तरफ उठाती है अब ये हवा चलने का मतलब यहां पर साफ नहीं कि अपाइट नहीं कि इसका मतलब क्या है हो सकता है कि किसी तूफान के आने का सिगनल है Kenya बे रहने वाली जो tribe है किकुयू मैंने आपको बताया था पहले भी किकुयू tribe जो है उसको यहाँ पर मक्हियों की तरह मक्हियों से compare कर रहा है मैंने काफी सारे comparison है इस poem के अंदर तो किकुयू जन जाती के लोग इतने fast हैं जैसे मक्हियां किकुयू quick as flies, flies का मतलब मक्हियां batten upon the blood streams of wet जैसे मक्हियां खून पर जागर बैठती है ना आप देखना, खून अगर खुला हो तो वहाँ पर आगर मक्हियां बैठ जाती है वैसे ही इस tribe के लोगों का food भी खूनी है इतना खून है कि इस grassland पर नदिया बन जाए उस खून की ठीक है? और खून की नदियों को यहाँ पर नसों की तरह काए देखो blood streams, मतलब नसों की तरह काए जन पर मक्हियां आकर चिपक जाती है अब एक एक चीज का मतलब साफ साफ समझाता हूँ मक्हियों की तरह तेज होने का मतलब एक मतलब ये भी मान सकते हो कि ये लोग बड़े smart है ये लोग बड़ा जल्दी समझ गए कि अंग्रेज उनसे व्यापार करने के लिया लिया नहीं आ है बलकि उनको लूटने के लिया है awareness बड़े जल्दी आ गए इन लोगों में इस tribe की लोगों में कि कुईू tribe की लोगों में तभी तो इन लोगों ने revolt कर दिया आगे वाले line में part क्या बोलता है cops are scattered through a paradise यहाँ पर cops का मतलब है लाशे तो इस जन्नत जैसी जगह पर लाशें बिखरी पड़ी है scattered का मतलब बिखरी पड़ी है cops का मतलब लाशे यहाँ पर paradise मतलब जन्नत जैसी जमीन अफ्रिका की जमीन को का है लेकिन यह जन्नत जैसी जमीन है किसके लिए वहाँ के native लोगों के लिए या फिर अंग्रेजों के लिए जो यहाँ पर व्यापार करने के लिए आये थे लेको अगर native लोगों के लिए यह जन्नत जैसी जगह थी तो अंग्रेजों के लिए भी यह जन्नत से कम नहीं थी क्योंकि उनको एक नया land बिला था जहाँ पर savages उनके हिसाब से जानवर रहते थे मतलब वो दूसरी जन्जातियों को जानवर की तरह मानते थे जिन लोगों ने Christian धर्म नहीं अपना रखा था उस सिर्फ गूरे लोगों को ही इनसान मानते थे लिए भी यह जगह जन्नत से कम नहीं थी only the warm warm का मतलब होता है कीड़ा मरे हुए मास के उपर जिस तरह warm यानि कीड़े राज करते न वैसे ही एक British कर्णल को यहाँ पर कीड़ा कहा गया है only the warm kernel of carrion carrion का मतलब होता है सड़ा हुआ मास उसका kernel मतलब एक गूरा आदमी है जो कि शायद superior है अपने सारे जवानों में वो चिलाता है cries का मतलब वो चिलाता है कहता है waste no compassion on these separate dead देखो इस लाइन का मतलब समझ लो इसे किसी सड़े हुए मास के उपर कीड़े राज करते है न वैसे एक British कर्णल को यहाँ पर warm की तरह दिखाया है Colonel of carrion जो यह बोलकर चिलाता है अपने साथी सिपाईयों पर बोलता है कि इनसे sympathy जटाने की जरुवत नहीं है मरे हुए लाशों से compassion का मतलब sympathy अपने sympathy waste करने की जरुवत नहीं है क्योंकि यह लोग हमसे अलग है और इनको वही मिला है जो यह लोग deserve करते थे waste no compassion on these separate dead इन अलग मरे हुए लोगों पर अपनी sympathy जटाने की जरुवत नहीं अपनी waste करने की जरुवत नहीं sympathy क्योंकि यह लोग वही है आगे direct well got क्या बोलते है statistics justify and scholar sees the salient of colonial policy statistics का मतलब आप सब समझते हो आंकडे और scholars यानि scholars जो research करने आते है एक बार जब कोई कांड हो जाता है तो उसके बाद में scholars अपनी research करने के लिए आते हैं statistics present किये जाते हैं आंकडे present किये जाते हैं यह साबित करने में यह साबित करने के लिए कि यह जो लोग मरे हैं इनका मरना लाजमी था इतने लोग तो मरने ही थे colonial policy को justify करने के लिए statistics दिखा कर scholars की research दिखा कर लेकिन यहाँ पर direct wellcott बोलते हैं कि यह आंकडे तब काम नहीं आते what is that to मतलब यह आंकडों का तब क्या काम होगा that white child hacked and bad कि मैंने आपको बताया था वीडियो की शुरुवात में कि यह आंकडे तब काम नहीं आते जब एक white child को एक गोरे बच्चे को उसके बिस्तर के अंदर मार दिया जाता है सिर्फ इसलिए कि उसका color white है लोग इतने ज़्यादा racial हो जाते हैं मतलब कि कुई उट्राइब की लोग यह भी नहीं देखते कि वो एक बच्चा है यहाँ पर दोनों की साइड नहीं ले रहे है यहाँ पर वो इनकी भी कमिया गिनवार है कि वो एक बच्चा है यह तो देखा नहीं उन लोगोंने तब क्या करेंगी यह आंकडे तुमारे या फिर two savages expendable as Jews तब तुमारे आंकडे क्या काम में आते हैं जब इन savages को savages मतलब अफ्रीका में रहने वाले लोग यहाँ पर savages wildlife के लिए नहीं यूज हुआ है यहाँ पर अंग्रेज लोग जो अफ्रीकन लोगों बोलते थे थे savages जानवर की तरह यूज करते थे इस वर्ड का उसके लिए यूज हुआ है उस तरीके से यूज हुआ है डिरेक्ट वाल कॉटना वैसे किया है कि इन जानवरों की लाइफ को Jews की लाइफ की तरह खर्च कर दिया जाता है मतलब इन लोगों को इनसान ही नहीं समझा जाता है इन लोगों को वैसे ही ट्रीट किया जाता है जैसे नाजी कॉंसेंट्रेशन कैंप्स के अंदर Jews को किया गया था ना तो तब क्या काम आते तुवारे यहां आकडे और रिसर्च क्या काम में आती है सारी चीज़ी मैंने इस पोवम का सिर्फ एक ही स्टेंजा डिसकस किया है छोटी सी पोवम है लेकिन आपको ढंक से समझना बहुत जरूरी है बागी के स्टेंजा हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिसकस करेंगे चलिए आज की इस वीडियो में सतना ही